आइए दोस्तों, आपको कुछ अलग तरीके से बताते हैं कि प्रसन्न का विलोम शब्द क्या होता है और आज के इस वीडियो के अंदर आपको प्रसन्न के विलोम शब्द के बारे में हम अच्छी से अच्छी जानकारी देंगे। आप बस वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबा दें। हम आपको सबसे पहले बता देते हैं कि विलोम शब्द किसे कहते हैं, ताकि आप प्रसन्न के विलोम शब्द को अच्छी तरह से याद कर सकें। तो दोस्तों जरा ध्यान से सुनें कि वे शब्द जो एक दूसरे के विपरीत या उल्टा अर्थ देते हो उन्हें विलोम शब्द कहते हैं। और वहीं पर अगर हम प्रसन्न के विलोम शब्द की बात करते हैं तो दोस्तों आपको बता देते हैं कि हिंदी व्याकरण के अनुसार प्रसन्न का विलोम शब्द अप्रसन्न होता है, यानी दोस्तों प्रसन्न का विलोम शब्द अप्रसन्न होता है। और यह आपको अच्छी तरह से याद करना है, जिसके लिए आप भी हमारे साथ दोहराएं कि प्रसन्न का विलोम शब्द अप्रसन्न होता है। इसके अलावा दोस्तों अगर आप इन्हें और भी अधिक अच्छी तरह से याद करना चाहते हैं तो आपको पता होना चाहिए कि प्रसन्न का अर्थ क्या है और अप्रसन्न का अर्थ क्या होता है। तो आइए दोस्तों अब हम बात करते हैं कि प्रसन्न का अर्थ क्या होता है। दोस्तों प्रसन्न का हिंदी में अर्थ होता है खुश या हर्षित, यानी जिसे हम खुश या हर्षित कहते हैं वही प्रसन्न है। और वहीं पर अगर हम अप्रसन्न के अर्थ की बात करते हैं तो दोस्तों अप्रसन्न का हिंदी में अर्थ होता है उदास, यानी जिसे हम उदास कहते हैं वही अप्रसन्न होता है। तो इस तरह से दोस्तों आपने अब समझा कि प्रसन्न का अर्थ क्या है और अप्रसन्न का अर्थ क्या है, तो आप अब यह और भी अधिक अच्छी तरह से समझ सकते हैं कि प्रसन्न का विलोम शब्द क्या होता है। तो आइए दोस्तों अपने एक बार इसके बारे में फिर से बात करते हैं कि प्रसन्न का विलोम शब्द क्या होता है। तो दोस्तों जरा ध्यान से सुनिए कि हिंदी व्याकरण के अनुसार प्रसन्न का विलोम शब्द अप्रसन्न होता है, यानी दोस्तों प्रसन्न का विलोम शब्द अप्रसन्न होता है। और यह आपको अच्छी तरह से याद करना है, जिसके लिए आप भी हमारे साथ दोहराएं कि प्रसन्न का विलोम शब्द अप्रसन्न होता है। इसके अलावा दोस्तों आज के इस वीडियो के अंदर आपने सीखा कि प्रसन्न का विलोम शब्द क्या होता है। अगर आपको जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबा दें।